हाय गाइज़ हमारा साथ निधि है जो संस्कृत स्टडी का है। सो निधि, आप हमको बताना कहाँ से हो, आपका थोड़ा बैकग्राउंड बताना, आप कहाँ से ग्रेजुएशन कंप्लीट किया था, इसके बाद आपका सी कितना मार्क था।
ओके।
हाँ थोड़ा आपका बैकग्राउंड हमको बताना।
हेलो एवरीवन, मेरा नाम निधि भुतड़ा है, मैं महाराष्ट्र से हूँ। मेरा ग्रेजुएशन फर्ग्यूसन कॉलेज पुणे से हुआ है एंड मेरा C U E T score two sixty four था। आई वॉज़ फिफ्थ रैंक उस टाइम पर।
ओके तो निधि हमको बताना अभी टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में थ्री हंड्रेड मार्क में हुआ है। तो maximum student ask me what is the cut off कैसे जाएगा? एंड कट ऑफ़ तो आप नहीं बोल पाएगा इस साल कितना जाएगा बट कितना रैंक रहेगा हो जाएगा। Like suppose suppose general category में कितना सीट रहता है और तुम्हारे डिपार्टमेंट में टोटल कितना सीट रहता है थोड़ा बता देना।
सो uh, हमारे डिपार्टमेंट में टोटल ट्वेंटी सीट्स होती है।
हाँ ट्वेंटी हाँ।
ट्वेंटी सीट्स होती है। उसमें से ई डब्ल्यू एस के दो seats, S C S T दो सीट्स, पी पी डब्ल्यू की एक एक सीट होती है और बची हुई जो सीट्स होती है वो जनरल की, जैसे आठ सीट्स जो बचती है बची हुई वो जनरल की बचती है बस। और कट ऑफ का तो मुझे अभी तक तो कोई आइडिया नहीं है कि कितना होगा, लेकिन जब मैंने जब मैंने दिया था उस टाइम पे थिंग्स वर डिफरेंट, क्योंकि अभी जो बैच आएगा वो हमारा एन ई पी बैच होगा। तो एन ई पी बैच के हिसाब से चीज़ें भी डिपार्टमेंट में भी बहुत सारी चीज़ें चेंजेस हुई है, तो उस हिसाब से मैं अभी अभी तो नहीं बता सकती कट ऑफ का।
ओके ओके एंड निधि आप तो एडमिशन लिया है मतलब जो सपोज़ ट्वेंटी तक रैंक के हिसाब से होगा सब लोग को आना है साइन मारने के बाद तो पता चल जाएगा जो हाँ।
साइन मारने के बाद पता चला।
अरे हमको बताना जो एडमिशन फ़ी कितना रहता है हमारा यूनिवर्सिटी का एंड कैटेगरी में कितना रहता है और तुम्हारा कैटेगरी में कितना पे किया है एडमिशन फ़ी
ओके ओके सो अभी तो मैं जनरल लाइक जनरल कैटेगरी की हूँ, तो सेमेस्टर वाइज फ़ीस होता है हमारा।
हाँ। But admission time how much
वो नहीं याद मुझे।
okay around eight ten thousand के अंदर है।
एट टेन थाउजेंड के अंदर
हाँ हाँ हाँ। तो and the thing is hostel fee hostel fee जिस दिन आप एडमिशन लिया उस दिन हॉस्टल मिला था कि नहीं मिला था? मतलब हाँ एंड बताना हॉस्टल फ़ी कितना रहता है मंथली और एडमिशन टाइम कितना दिया था?
नहीं। Okay monthly five hundred rupees हम लोग पे करते हैं।
मतलब एक ही टाइम जो टू थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड पे कर दिया और टोटल टू इयर्स के लिए हो गया।
हाँ। अ, नहीं अ, वो क्रॉकरीज एंड बाकी सब चीज़ों के लिए वो डिपॉजिट होता है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड और five hundred five hundred monthly आपको सेमेस्टर वाइज मंथली नहीं सॉरी सेमेस्टर के अकॉर्डिंग आपको पे करना होता है।
हाँ। ओके ओके एंड बताना तुम्हारा डिपार्टमेंट का पढ़ाई कैसे रहता है? लाइक संस्कृत स्टडी जो लाइक कितना लोग का नेट हो जाता है जो तुम्हारा सीनियर देख मतलब सीनियर का कितना लोग का नेट होता है? एंड पढ़ाई सेवेंटी फाइव परसेंट क्लास में मैंडेटरी है कि नहीं है?
सो, अटेंडेंस तो पूरा कंपलसरी है अगर सेवेंटी फाइव परसेंट अगर अटेंडेंस ना हो तो एग्ज़ाम्स में बैठने नहीं मिलता है।
सेवेंटी फाइव परसेंट
एंड uh, ऐसे जैसे हम बाकी जगह संस्कृत को देखते हैं और यहाँ हमारे यूनिवर्सिटी में संस्कृत है यहाँ पर चीज़ें थोड़ी डिफरेंट है। यहाँ पर संस्कृत स्टडीज़ नाम से जो हमारा ये सब चलता है तो यहाँ पर कोर्सेज भी डिफरेंट है इंटरडिसिप्लिनरी कोर्सेज है जैसे आयुर्वेदा साइकोलॉजी कंप्यूटेशनल लिंग्विस्टिक्स लेकिन अभी एन ई पी बैच के लिए कंप्यूटेशनल लिंग्विस्टिक्स होगा या नहीं होगा इसका हम हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं देते हैं। एन ई पी बैच के लिए कोर्सेज चेंज होके आने वाले हैं। एंड
पढ़ाई।
पढ़ाई हाँ पढ़ाई पढ़ाई तो मतलब टीचर्स फैकल्टीज सब अच्छे हैं यहाँ पर। तो फ़िलोसॉफ़ी के लिए लाइक हमारे आयुर्वेदा के लिए पढ़ाने के लिए हमें जे एस प्रसाद सर है, वो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, वो नई नैयायिक है, न्याय पढ़ाते हैं। न्याय के अलावा भी सांख्य एंड बाकी भी फ़िलोसॉफ़ी की चीज़ें पढ़ाते हैं। देन अदर फ़िलोसॉफ़ी के सर भी हमें आए हैं, वेद निधि सर, तो वो भी आ, उनका हमें इस साल उन्होंने योग पढ़ाया था, उनका सांख्य में पीएचडी हुआ है। अम्बा कुलकर्णी मैम यहाँ पर कंप्यूटेशनल लिंग्विस्टिक्स पढ़ाती है, लेकिन मैम ट्वेंटी सिक्स में रिटायर्ड होने वाले हैं, तो कंप्यूटेशनल लिंग्विस्टिक्स के चांसेस थोड़े कम हैं यहाँ पर। बाकी अकॉर्डिंग टू द फैकल्टी यहाँ पर इंटरडिसिप्लिनरी कोर्सेज आगे भी चलेंगे। बाकी यूनिवर्सिटीज़ से ये यूनिवर्सिटी इसलिए डिफरेंट है क्योंकि बाकी यूनिवर्सिटीज़ में जैसे हम वेद में स्पेशलाइजेशन करते हैं, साहित्य में स्पेशलाइजेशन करते हैं, वैसा नहीं है। यहाँ पर इंटरडिसिप्लिनरी कोर्सेज चलेंगे जो एनईपी को साथ में लेकर IKS Indian knowledge system को साथ में लेकर आगे बढ़ेंगे।
ओके एंड सबको तो बताया आपका कहाँ पर और मतलब जो संस्कृत स्टडी में जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं, अभी भी कुछ लोग अप्लाई किया है, कौन सा यूनिवर्सिटी बेस्ट होता है जो इंडिया में आपके हिसाब से मतलब रैंक के हिसाब से हम बताएगा तो कौन सा अच्छा अच्छा रहता है?
ऑब्वियसली HCU क्योंकि मैं यहाँ आई हूँ।
हाँ।
Other than that B H U J N U के लिए भी बहुत लोग जाते हैं एंड that is obviously वो तो J N U first, B H U second, D U के लिए भी बहुत लोग जाते हैं।
JNU first second third
तो ये तो मेन यूनिवर्सिटीज़ हो गई, लेकिन अगर आपको इंटरडिसिप्लिनरी कोर्सेज पढ़नी है जो आपको ये यूनिवर्सिटीज़ में नहीं मिलेगी, अगर आप ऐसे स्टूडेंट हैं जिसे इंटरडिसिप्लिनरी कोर्सेज में इच्छा है और नॉर्मल प्लेन संस्कृत में नहीं करना है, तो आप कर्नाटक यूनिवर्सिटी, वो भी अभी आई के एस के लिए काम कर रहे हैं। Then Kalady Kerala university, वहाँ पर भी आई के एस के लिए काम हो रहा है। चिन्मय विश्वविद्यापीठम जो केरला में है, वो भी आई के एस के लिए बहुत अच्छा काम कर रहा है। तो इसके अंदर आपको इंटरडिसिप्लिनरी सीखने को मिलेगा।
ओके लाइक बता दिया कौन सा यूनिवर्सिटी बहुत अच्छा है। And the last question is suppose scholarship क्या रहता है हमारा यूनिवर्सिटी का? आपको कुछ स्कॉलरशिप मिलता है क्या?
हाँ यहाँ पर डैक नाम का एक स्कॉलरशिप होता है जिसे आपको अप्लाई करना पड़ता है। मुझे नॉर्मल अदर जो कैटेगरीज़ है उनका तो अभी तक आइडिया नहीं है कि एस सी एस टी को कितना मिलता है करके, लेकिन अगर आप जनरल या ई डब्ल्यू एस में हो तो आप डैक के लिए अप्लाई कर सकते हो तो आपको थाउजेंड रुपीज़ सेमेस्टर्स के अकॉर्डिंग मिलता है मंथली।
जन मंथली हाँ ओके सब कुछ तो बता दिया। मतलब जो लोग भी एडमिशन दस हज़ार हो रहा है टोटल पैसा तो रिकवर हो जाएगा।
हाँ हाँ।
एंड लाइक तुमको कितना लगता है जो तुम्हारा ग्रेजुएशन में ज़्यादा खर्चा हो रहा था कि यहाँ पर ज़्यादा खर्चा हो रहा है? मतलब स्पेंडिंग
लाइक स्पेंडिंग तो दोनों जगह कम ही था क्योंकि मेरा ग्रेजुएशन भी अराउंड थर्टी में हो गया था क्योंकि वो कॉलेज गवर्नमेंट के ग्रांटेड के अंडर आता था और ये भी कॉलेज उसी के हिसाब से है तो इसमें भी पैसे बहुत कम लगते हैं। लाइक आपको मंथली मंथली स्पेंडिंग अगर मैं कहूँ तो मेस का मेस का ज़्यादा नहीं पंद्रह सौ तक मेस का जाता है और ऑलरेडी आपने रूम का तो रेंट पे किया होता है तो आपको रूम का रेंट वापस पे करना नहीं होता है।
मंथली कितना?
बाकी एक्सपेंडिचर आपके खुद के होते हैं जो आप खुद पे करते हो। इसके अलावा आपको एक्स्ट्रा एक्सपेंडिचर्स ज़्यादा नहीं लगते हैं।
ओके एंड बताना हमारा यूनिवर्सिटी आपको कैसे लगता है? मतलब इंटर डिसिप्लिनरी एंड एंड फ्रीडम तुमको कैसे लगता है? मतलब एंड इन्वायरमेंटल वाइज कैसे लगता है?
यूनिवर्सिटी तो बेस्ट है। लाइक जहाँ मैं थी पहले वो भी अच्छा था लेकिन इसका एरिया बहुत बड़ा है। Like two thousand five hundred acres में पूरा यूनिवर्सिटी हमारा है। एंड अदर देन that मेरा जो स्पेशल पार्ट है वो रीडिंग एंड लाइब्रेरी है। तो यहाँ पर बुक्स भी बहुत सारे आपको मिल जाएँगे। एंड मेन चीज़ लाइब्रेरी और रीडिंग में ये होता है कि आप अलग फील्ड के लोगों से कनेक्ट भी हो सकते हो तो आप अपने आप में ही इंटरडिसिप्लिनरी स्टडीज़ भी कर सकते हो कि दूसरे लोगों से कनेक्ट होकर ये करना। लोग भी मुझे यहाँ बहुत फ्रेंडली मिले हैं। इवन वन एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए भी आपको दिक्कत नहीं होगी। अगर बस नहीं है तो आपको लिफ्ट मिल जाती है यहाँ पर। uh, बहुत अच्छे भी लोग हैं। यहाँ पर हॉस्टल फैसिलिटीज़ भी बहुत अच्छी मिल जाएगी आपको अगर रूम सब हाँ सबको हॉस्टल मिल जाता है, हॉस्टल का कोई दिक्कत नहीं आती है।
सबको हॉस्टल मिलता है ना?
अगर हॉस्टल की आपको दिक्कत भी लगती है तो आप चेंज करवा सकते हो चीफ वार्डन से कह के तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। और मेस का खाना भी बहुत अच्छा है, ऐसे नहीं है कि आप अगर नॉर्थ से है, साउथ में आ रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, ऐसे बिल्कुल नहीं है। मेस का खाना भी मैनेजेबल है और अदर देन that अगर मेस आपको पसंद ना आए तो ज़ोमैटो स्विगी तो हमारे यहाँ चलता ही है। अदर देन that canteens भी यहाँ पर सारे बहुत अच्छे हैं, कैंटीन्स में भी अच्छा खाना आपको मिल जाएगा। और ऑब्वियसली जैसे आप रहोगे उस हिसाब से आपको यूनिवर्सिटी भी अच्छा लगेगा, तो आइएगा ज़रूर, एक बार विज़िट ज़रूर करिएगा।
<laughs> Okay and like Hyderabad town and our our university कितना डिस्टेंस मतलब कितना घूमने के लिए आप कितना गया है? लाइक वन साल रुक चुका है। हाँ।
घूमना तो एज़ इन हम लोग गोलकुंडा गए थे, सालारजंग, जो जो मेन मेन चीज़ें यहाँ पे होती है। तो ठीक है, क्योंकि ये एक मेट्रो सिटी है, बड़ा सिटी है तो चीज़ें ऑब्वियसली उस हिसाब से दूर दूर तो होती है, ट्रैफिक का इशू आता है, लेकिन हैदराबाद बहुत ब्यूटीफुल जगह है। एंड यहाँ पर घूमने के लिए भी आपको बहुत चीज़ें मिल जाएगी, आउट ऑफ हैदराबाद भी बहुत सारी चीज़ें हैं। अपना जो यूनिवर्सिटी है गच्चीबौली एरिया में आता है, जो हाईटेक सिटी के नियर बाय बहुत पास है, तो आपको वो भी देखने मिल जाएगा। तो ज़्यादा चीज़ें यहाँ से दूर नहीं होती है एंड रेगुलर बसेस जो आउटसाइड द यूनिवर्सिटी है वो भी चालू रहती है, तो वो चलने की वजह से आपको भी, एंड रैपिडो तो ऑब्वियसली है ही, तो उस हिसाब से आपको चीज़ें मैनेजेबल हो जाएगी।
ओके चलो सब कुछ तो बता दिया जो न्यू स्टूडेंट आ रहा है तो मेरा Instagram ID the Sujit Kumar Giri LinkedIn the Sujit Giri Sujit Kumar Giri. तुम्हारा कुछ बताना चाहते हो क्या? कुछ यूट्यूब चैनल है? हाँ यूट्यूब चैनल बता देना ये भी यूट्यूब करता है।
है। Hello, so the Indian way of thinking नाम से मेरा यूट्यूब चैनल है। मैं संस्कृत, हिंदी और इंग्लिश में बनाती हूँ ब्लॉग्स। तो उसमें हम एडिट्स करते हैं। दो कैरेक्टर्स हमने डिज़ाइन किए, एक दादी और एक पोती। सो लाडो एंड दादी, इन दो कैरेक्टर्स का हम कॉन्वर्सेशंस बताते हैं। इंडियन नॉलेज सिस्टम के ऊपर पूरा कंटेंट हम अभी डिज़ाइन कर रहे हैं। So that's it, thank you.
Thank you so much सब कुछ बताने के लिए। कुछ भी डाउट है मेरे को पूछ सकते हो, मैं पूछ के बोल दूँगा डिपार्टमेंट में जो भी है। Thank you bye.